आग्रह भी राहुल गांधी का है और सत्य राहुल गांधी का क्या है वो आज दिली हाई कोर्ट के इस बयान पर मैंने जो उल्लेक के उससे प्रतिस्थापित होता है कि AGL के शेयर जो यंग इंडिया को गए वो ट्रांसफर अपने आप में इस रप्चियस है है और यंग इंडिया के माध्यम से कैसे AGL की प्रॉपर्टीज हडप कर सके कोई उसका मात्र एक कागजी साधन है जिसकी पार्टी अंग्रेज ने बनाई हो वो अंग्रेजों पे टिपणी नहीं करे तो बहतर है दुबारा कहते हूं 2010 में जिस कंपनी की स्थापना चारिटी के लिए हुई 2016 में उस कंपनी ने इस बात को स्वीकारा कि हमने कोई चारिटी नहीं की जिस कंपनी को कॉंग्रेस पार्टी ने 90 करोड का लोन लिया उस कंपनी के लिए लोन कॉंग्रेस पार्टी ने माफ किया और उसका मालिकाना हर्क गांधी खांदान के पास दर्ज कराया उस मालिकाना हक के संदर्ब में दिल्ली हाइकोर्ट की टिपणी मैं दो बार पढ़ चुके हूँ हाइकोर्ट ने सारा एविडेंस देखने के बाद कहा कि AGL के उपपर यंग इंडियन का मालिकाना हक अपने आप में क्लैंडिस्टाइन है, सुरप्चियस है आज E.D. या Investigative Agencies के उपपर इस प्रकार का दबाव डालना, कहां तक लोकतंत्र और संविधान का सम्मान है, इस प्रश्ण का उत्तर निश्चित रूप से गांदी खांदान को देना चाहिए क्यों एक कंपनी जो अखबार का प्रकाशन करती थी, और अब रियल स्टेट का धंदा करती उसमें गांदी खांदान की इतनी रुची है, इसका मतलब रियल स्टेट से मो, मातर जीजा जी का नहीं, पूरे खांदान का है बशचित सMK & कमि रिरयो था उन्यूप समें ट्रशीरा यड खांदानी विर्टय जी तो अडरी ई। चिmedi, प्रबट वादरेशारी छींद वीकर्टि कर्या CERTI कित dubhya थ Gwen एधे है इंव ए ठूर्टिस ड्र EMPराशन कंपरश्ण प्रफ्त प्रच्ज के लिए जिए ओिया कुर्स अंधि यूश अलिए टेट सान फिर्टेस्टान है फिंटे यंडिया ऑने अजिया लिए टे दिए हैन्व कोट्सित्र टेश चे टालि विए इस थाटल्था बिर तेली है विए इस देट में खिंग को अबीडित वे आघ इन इंट्री ऑपरेटर नेमली दोटेक्स मेर्चंडाइस प्राइब लिमिटेड वाई वोड दो कॉंग्रेस पार्टी वेवाफ ए 90 क्रोर लोन and what is Rahul Gandhi's interest in real estate businesses which are now worth 2,000 क्रोर आज तक आपने कोई भी ऐसी कंपनी देखी है जिसको बनाने में चंद लाख रुपे लगे और जो मात्र शेयर ट्रांसफर के माध्यम से 2,000 करोड का मालिक बन जाए बिना एक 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 अक्टिविटी किये जो राम का स्तित्व नहीं मानते से अब रावन की बात करते हैं और कॉंग्रेस पार्टी रावन के उपट टिपनी नहीं करेगी तो और कौन करेगा जाए याधि बिल्कुल और अराजक्ता फैलाने के पीछे जैसा कि मैंने कहा लोग तंतर को बचाने का प्रयास नहीं है अराजक्ता फैलाने के पीछे प्रयास है राहूल गांदी की दोहजार करोड की संपत्ती बचाना दोटेक्स प्राइवेट लिमेटर इस शाते राहूल गांदीर की शॉंबंद एई प्रश्ण टामी कोट छी वही कंपनी अक्टा हवाला इंट्री ऑपरेटर शेल कंपनी वही कंपनीर शाते राहूल गांदीर कंपनीर इकनामिक फैनाशल्स टांजक्शन्स आछे और एक उथा जॉब आप्टा मात्र राहूल गांदी दीते परें गौर और नीज फोल्ट इस वाल किया है ऐसा है दरपोग वो होता है तो दुनिया भर से लोग बुलाए कि आओ मेरी मदद करो और आप गांदी खांदान से संस्कार की अपेक्शा कर रहे है मुझे लगता है कि मैंने अभी इस विवरण के माध्यम से स्पष्ट कर दिया है साल 2008 में गांदी खांदान की कंपनी ने कहा कि हम अखबार का प्रकाशन नहीं करेंगे रियल एस्टेट का धंदा करेंगे साल 2010 में जब हमारी सरकार नहीं थी तब गांदी खांदान ने एक ऐसे कंपनी की स्थापना की जिसके माध्यम से उन्होंने 2000 करोड की संपत्ती हडपी और इस संदर्ब में AGL और Young Indian का जो संबंद है इसके संबंद में 2019 में दिल्ली High Court की टिपणी मैं अलरड़ी यहां पर बता चुकी हूँ तो आप करें काले धन को इकत्रित करने का काम और फिर आख दिखाएं investigative agencies को और कहें कि हम रश्टा चार करें तो आख मूंद लो यह संविधान के माध्यम से संबंद नहीं है Nobody is above the law, not even राहूल गांदी आज एक पत्रकार ने इस press conference में कह दिया कि ED के माध्यम से क्या-क्या छुपाया जा रहा है राहूल गांदी द्वारा तो मुझे लगता है राहूल गांदी और ED के संदर्व में क्या चर्चा हो रही है ED के प्रतिनिधी बहतर बोल पाएंगे मैं इतना ही कह सकती हूँ कि आज पत्रकार ने आपके संग्मुक जो बैठें उन्होंने भी कहा कि मात्र दिल्ली में नहीं बल्कि देश भर में इस प्रकार का प्रदर्शन कर जनता के यातायात में गतिरोध दिया जा रहा है राजक्ता फेलाने का प्रयाज किया जा रहा है लेकिन लक्ष उनका क्या है लक्ष मात्र ये है कि लोक्तंत्र नहीं राहुल गांधी की 2000 करोड की प्रापटी बचाओ प्रापटी बच्छिताओ जा बादे टीजिगा स्फंद्धी लुग कि विए खुडिया पुछ्छिताओ युड तो रहु थीजिए है लोगी अग्ष जाने क्या जाने हुद है अधिक्षिताओ टीजिश बच्राइब से इसक्षाइब कोऊड़ी तो है। those who are trying to barricade an investigation so that the truth can come out, are afraid of barricades that have been put up so that citizens can be protected. If you have nothing to hide, what is the problem? My last question to Shemathi Wadra is since it seems one segment of the family specializes in real estate, what is your relationship with dotex merchandise private limited thank you